Hi guys, I welcome you all to YouTube channel SSC core. आज की इस वीडियो में SSC CGL 2023 जो भी बच्चे पोस्ट प्रेफरेंस का इंतजार कर रहे थे, फाइनली पोस्ट प्रेफरेंस जो फॉर्म है वो आ चुका है SSC CGL exam का। इसमें आपको बहुत सारी पोस्ट चूज करनी होती है और अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग मेरिट वाइज जो है वो आप डिसाइड कर सकते हो कि किस पोस्ट को आपको किस ऑर्डर में फिल करना है। लगभग आप देखोगे 25 से ज़्यादा मेजर डिपार्टमेंट्स है जहां पर आपको पोस्ट भरनी है, ठीक है। वैसे तो आपको 60 डिपार्टमेंट दिखेंगे, पर जैसे मेजर मेजर की अगर मैं बात करूं, जैसे इनकम टैक्स, GST या जहां ज़्यादा वैकेंसीज है, तो वो आपको 20 से 25 डिपार्टमेंट दिखेंगे। उनमें भी जो सबसे ज़्यादा डिमांडिंग पोस्ट होती है कुछ, उनकी मैं बात करूंगा इस वीडियो में। और काफ़ी जल्दी में जो है वो सारा कुछ हुआ है। दिवाली के तुरंत बाद की हॉलीडेज़ में एसएससी ने जो है वो डिक्लेयर कर दिया, पोस्ट प्रेफरेंस का फॉर्म रिलीज कर दिया। ASO, MEA, ASO, CSS, income tax inspector, GST inspector, examiner, preventive officer, ऐसी बहुत सारी पोस्ट जिनके लास्ट ईयर में एलोकेशन किस रैंक तक हुआ है उसकी मैं थोड़ी सी बात करूंगा। देखिए, जो मैंने डाटा कलेक्ट किया था आपसे वो भी आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। आज ही मैं आपको Telegram पर वो पीडीएफ डाल दूंगा, पूरी जो एक्सेल की शीट है। कोशिश रहेगी मेरी एक्सेल के फॉर्मेट में डाल दूं ताकि आप एक्सेल में उस पर फिल्टर्स लगा के जो भी बच्चे स्कोर कर रहे हैं अच्छा, वो थोड़ा सा एनालिसिस खुद से कर सके, ठीक है। मैं वो चीज़ करके प्रोवाइड कर देता, बट डेटा बहुत कम है, लगभग 2200-2300 बच्चों का डेटा है, 2300 का। उतने डेटा से सारी पोस्ट का एग्जैक्ट एनालिसिस बताना बहुत मुश्किल है। ऑल्दो मैं ये भी कर सकता था कि आपको एक रफ आइडिया दे सकता हूँ उस डेटा से, but that would be like कि अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा हार्डवर्क के बाद चांसेस यही है कि वो चीज़ गलत होगी काफ़ी हद तक। तो बेटर ये है कि मैं आपको all India rank last years के उस पर आपको बता देता हूँ कि जो एलोकेशन हुआ है पोस्ट वाइज कुछ कुछ पोस्ट का लगभग 4 साल में पिछले वो कैसे हुआ है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। प्लस स्टेट वाइज वैकेंसी, जिनको भी कंफ्यूजन है या जो बच्चे नए हैं और जिन्होंने अभी तक नहीं देखी हमारे इतने बताने के बाद भी, मेजर डिपार्टमेंट की इस वीडियो में शेयर कर देता हूँ, ठीक है। तो देखिए, ये तो आपने देख लिया ASO MEA का जो आपकी स्क्रीन पर है। ASO MEA में अगर आप देखोगे तो लगभग आप देखोगे ये 2021 तक का पहले दिखा देता हूँ, फिर 2022 का आपको समझा देता हूँ, ठीक है। तो 2021 तक का है ये, जितनी वैकेंसीज होती है उसके प्रोपोर्शनेट में ऑल इंडिया रैंक तक सिलेक्शन होता है। जैसे 70-70 रैंक पर चल रहा था लगभग 74, ठीक है, 81 2019 में, इस टाइप से ये चला, ठीक है।
आगे धीरे धीरे आते हुए बढ़ गया। ये नोटिस है 18 से 26 पहले बोला था, अगर ये रहता तो जो मैं गुड न्यूज़ की बात कर रहा था आपसे कि आपको एक गुड न्यूज़ दे देंगे पोस्ट प्रेफरेंस के टाइम पर, वो पूरा का पूरा रेडी था और आज वो आपको मिल जाता। पर क्योंकि अब ये ऑफिशियली आ चुका है तो अब हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, इसलिए अब वो हम उसे ड्रॉप कर रहे हैं जो आपके लिए बेटर वे में चीज़ें करने वाले थे। और अब जितना हो सकता है वो मैं शेयर कर दूंगा आज और कल की वीडियो में, ठीक है। ये फॉर्म आया है, ये आपका एक डेमो फॉर्म है, सैम्पल फॉर्म है, ठीक है। ऑनलाइन आपको जो प्रेफरेंस डालनी होगी वो अलग रहेगी, कोड ऑलमोस्ट सेम रहेंगे, यही कोड रहेंगे, तो आप उनमें गलती नहीं करनी है, अपने कोड्स को देख लेना है। प्लस जो आपने पोस्ट प्रेफरेंस एक बार भर दोगे वो सबमिट हो जाएगी, फिर चेंज नहीं हो पाएगी। सीएसएस की बात करूँ, देखिए लास्ट ईयर 2021 तक का एलोकेशन आप देखोगे तो 89 वैकेंसीज पे 270 रैंक तक लगभग ये ट्रेंड चलता था, 300 के अंडर अंडर ये चलता था, क्योंकि वैकेंसीज हमारी कम थी जनरल कैटेगरीज में। ओबीसी में ज़्यादा होने की वजह से ये ट्रेंड आपको देखने को मिलता था, ठीक है। वही अगर मैं बात करूँ इनकम टैक्स INSPECTOR में, तो लगभग आपको 500 रैंक तक, 500 रैंक तक या 700 रैंक के आसपास तक दिखता था, डिपेंडिंग ऑन द सीट्स, जितनी सीट्स होती थी, ठीक है। और वही कैटेगरीज में दो दो हज़ार रैंक तक भी जाता था ओबीसी और ईडब्ल्यूएस। अगर मैं सीजीएल 2022 की बात करूँ स्पेसिफिकली, तो सीजीएल 2022 में आप देखोगे कि लगभग आपकी S A, M E S और पी ए एस ए की बहुत ज़्यादा वैकेंसीज थी, जिसकी वजह से बहुत हायर रैंक तक अलॉट हुए थे ये। पर ए एस ओ सी एस एस जिसकी जित, जितनी वैकेंसी पिछली बार थी, लगभग उतनी वैकेंसी जनरल कैटेगरीज में इस बार है। हमारा टारगेट स्कोर पिछली बार 1200 रैंक तक था और ये गया था 1100 रैंक तक। ओबीसी में हमारा टारगेट स्कोर 3000 रैंक तक था, गया था 2826। 2000 हमारा ईडब्ल्यूएस में था, गया था 2109। सो यू कैन सी कि बहुत क्लोज मार्जिन से जो है आपकी हमारी रीच थी जो एनालिसिस में थी। अगर मैं रैंकिंग की बात करूं, बिकॉज इस साल भी अगर आप वैकेंसीज देखोगे लगभग यही पैटर्न पर वैकेंसी चल रही है। इस बार आपको थोड़ी सी हार्डवर्क करने की ज़रूरत है, वो आप कर सकते हो, क्योंकि मैं आपको रफ आइडिया दे रहा हूँ हर साल का। इस बार भी उम्मीद यही रहेगी कि 1000 रैंक तक सीएसएस के चांसेस है कि वो आपको मिलेगा। रैंक आपको पता है, जहां पर आपकी सर्वेज में रैंक 800 के अप्रॉक्स बन रही है या 700 के अप्रॉक्स, तो मैक्सिमम 1000 के आसपास ही जाएगी। तो जो भी इस रैंक पर लाई कर रहे होंगे वो सीएसएस के रेस में अभी रहेंगे, ठीक है। जनरल कैटेगरीज की बात कर रहा हूँ। और अगर ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में थोड़ा थोड़ा फर्क आपको देखने को मिलेगा, जैसा हमारी एनालिसिस में रहता है, ठीक है। GST INSPECTOR लास्ट ईयर में 3200 रैंक तक गया था ऑल इंडिया जनरल कैटेगरीज में, ठीक है। इस बार भी इसकी यही उम्मीद रहेगी कि ये 2500 से 3000 रैंक ईजिली टच कर जाएगा, ठीक है, क्योंकि वैकेंसीज लास्ट ईयर से ज़्यादा ही है।
एक्साइज इंस्पेक्टर यानी GST INSPECTOR में, तो 3000 ये टच करेगा ही करेगा, ठीक है। प्रिवेंटिव ऑफिसर इससे थोड़ा पहले ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि जिनको पता है कि काफ़ी बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि GST INSPECTOR ले या प्रिवेंटिव ऑफिसर, तो मेरी एक ही अप्रोच है और एक ही चीज़ मैं उन्हें बोलता हुआ आया हूँ, अगर आप बाहर जा रहे हैं किसी भी जोन में, वडोदरा से नीचे नीचे के जोन में, यानी गुजरात रीजन से अगर आप नीचे जा रहे हैं, if you are from North India, तो try to opt preventive officer rather than GST inspector, क्योंकि आप बड़े स्टेट में साउथ के डिसबर्स हो जाओगे पूरे स्टेट के अंदर। वही प्रिवेंटिव ऑफिसर में आप मेट्रो सिटी में रहोगे, प्लस कस्टम्स में आपका जो लॉ है वो पुराना है, रिफॉर्म्स इतने ज़्यादा नहीं है, तो एक पैटर्न बना हुआ है वर्क का और काफ़ी अच्छा पैटर्न बना हुआ है। वही GST INSPECTOR में रिफॉर्म्स है तो आपको काम करने में, सीखने में उतना ईजी नहीं रहेगा जितना प्रिवेंटिव ऑफिसर में। बाकी जो आपके वर्किंग नोन में हो उनसे एक बार ज़रूर बात करना इसके रिगार्डिंग भी। मैं अपने एंड पर कुछ चीज़ें इस वीडियो में क्लियर करता हुआ चल रहा हूँ, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि how important is this decision for your life, जो पोस्ट का डिसीजन रहेगा। I can not help each and every one of you personally, but जो मेरे नॉलेज में चीज़ें हैं वो मैं यही शेयर कर सकता हूँ, और I hope कि आप इनसे आइडिया लेकर बेटर चीज़ अपने लिए डिसाइड करें। A S O M E A की अगर मैं बात करूँ तो A S O M E A की लगभग हमने 100 रैंक तक टारगेट किया था, बट 146 तक गया था। इस साल भी A S O M E A की ज़्यादा वैकेंसी है जनरल कैटेगरी में, तो 150 रैंक तक ये एक्सपेक्टेड रहेगा, ठीक है। कुछ चीज़ें जो हमारे सर्वे की है वो भी मैं दिखाऊंगा इसी वीडियो में, ठीक है। Income tax INSPECTOR की लास्ट ईयर की हमारी जो वैकेंसीज थी वो 210 थी, ज़्यादा थी इस साल के कंपैरिजन में, तो 1400 रैंक हमारा टारगेट था, 1132 रैंक तक ये गया था। इस बार का टारगेट जो है हमारा 800 रैंक तक का रहेगा Income tax INSPECTOR का, 700 से 800 रैंक का जनरल कैटेगरी में, तो इसके अराउंड ही ये रिवॉल्व होगा, ठीक है। सेम हमने और पोस्ट का भी आपको बता दिया, A S O M E A का बता दिया, इसका बता दिया, सी एस एस का बता दिया। इससे आप एक आइडिया लेके और रैंक कैसे रखनी है वो। डिविजनल अकाउंटेंट इस बार नहीं है तो इसका बहुत बड़ा मेजर रोल देखने को मिलेगा, इसलिए रैंक में थोड़ा थोड़ा और फर्क आने के चांसेस रहेंगे। एग्जामिनर की बात करूँ, एग्जामिनर यानी कस्टम में होता है, एग्जामिन करते हैं, डॉक पर जितना भी माल आता है उसको एग्जामिनेशन का काम होता है। मैंने बोला भी था इसकी एक मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, कोशिश करूंगा मैं बना दूं। और एक सारी पोस्ट की थोड़ी थोड़ी जैसे मैं पहले बताता आया था, इस बार मेजर मेजर कंपैरिजन कुछ बनाने की मैं कोशिश करूंगा संडे को, जिस दिन मेरा ऑफ रहेगा, ठीक है। तो फिलहाल के लिए एग्जामिनर जैसा मैंने बताया कि इसमें डॉक एग्जामिनेशन रहेगा कि आपके जो कार्गोज आ रहे हैं उनको एग्जामिन का काम होता है कि उनमें जो गुड्स डिक्लेयर किए जो टैक्स पेयर है, पार्टी है, उन्होंने वही गुड्स उसमें है और उतनी ही ड्यूटी वाले, उतने ही ड्यूटी रेट के गुड्स है। तो मोटी मोटी चीज़ है ये, डिटेल में मैं अभी इस वीडियो में बात नहीं करूँगा। E A C B I C अगर मैं बात करूँ, इसकी लास्ट ईयर की रैंक जो गई थी एलोकेशन वो 3600 रैंक तक अलॉट हुआ था जनरल कैटेगरी में, क्योंकि वैकेंसीज कैग ऑडिटर की भी ज़्यादा थी बहुत और डबल ए ओ भी थी और भी वैकेंसीज थी डिविजनल अकाउंटेंट, इस वजह से ये थोड़ा ज़्यादा तक गया था।
हालांकि इस बार, पिछली बार 200 पोस्ट थी और इस बार 500 पोस्ट है, तो दोनों में डिफरेंस भी है। तो इस बार उम्मीद है इसकी कि ये 3000 के अप्रॉक्स रैंक तक मिलेगा ही मिलेगा जनरल कैटेगरी में, 3000 से 3500 के अप्रॉक्स तक, ठीक है। और अगर हम इनकम टैक्स टीए की बात करें, क्योंकि टीए में बहुत ज़्यादा वैकेंसीज थी 1216, इस बार जो कि कम हो चुकी है 500 के लगभग, टोटली 587 है, तो इसलिए 8000 तक गया था। इस बार इतनी उम्मीद नहीं है, इस बार ये सारा 5000 के अंदर अंदर में सब आपका खत्म हो जाना है, ठीक है, जितनी भी 2400 ग्रेड बी की पोस्ट रहेगी। ये सारा एलोकेशन आपकी स्क्रीन पर मैंने शेयर कर दिया है। स्टेट वाइज वैकेंसीज की बात करूँ तो मेजर डिपार्टमेंट जैसे कि इनकम टैक्स इंस्पेक्टर, इसकी क्योंकि अब वैकेंसी यही रहने वाली है, फाइनल में यही आई है, एसएससी ने एक्सेप्ट इन्हें नहीं करी है, तो बहुत बड़ा रोल होता है एसएससी के ऊपर। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आरटीआई में बताया कि उन्होंने वैकेंसी रिवाइज कर दी, इंक्रीज कर दी है, बट क्योंकि आप देखोगे कि एसएससी एक तीन स्टेप में चलता है, तीन फेज में वैकेंसी कलेक्ट होती है, पहले फेज में नहीं हुई, दूसरे में नहीं हुई, तीसरे में, उसके बाद एसएससी एक्सेप्ट नहीं करता है। ये चीज़ हम पाँच साल से देखते हुए आ रहे हैं, जिसमें आपकी बहुत सारे बड़े बड़े डिपार्टमेंट ने बाद में वैकेंसी बढ़ाई थी, जैसे सीजीडीए ने बढ़ाई थी एक बार, पर वो भी एक्सेप्ट नहीं हुई थी। रीज़न बीइंग कि आपने डिले सबमिशन दिया है, ठीक है। अब ऐसे ही आपकी ये इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की जो मैंने अभी डिस्कस करी वो है, फिर इनकम टैक्स टैक्स असिस्टेंट की है स्टेट वाइज, फिर उसके बाद आपकी GST इंस्पेक्टर की है स्टेट वाइज। तो इनसे बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ने वाला है आपकी पोस्ट प्रेफरेंस सिलेक्शन में। काफ़ी सारी बच्चों का ये सिलेक्शन, ये वो आता है क्वेश्चन कि सर GST इंस्पेक्टर हम कौन सा जोन लें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज है कि सर GST इंस्पेक्टर हम जो है वो दिल्ली चूज़ करें, राजस्थान चूज़ करें अगर वो नॉर्थ इंडिया से, लखनऊ चूज़ करें, या फिर वो भोपाल चूज़ करें, लखनऊ और भोपाल में, दिल्ली राजस्थान में, दिल्ली राजस्थान में कन्फ्यूज़न है। तो देखिए बेटर यही है कि आप कुछ चीज़ें जो है वो कंसीडर करें पहले, कि अपना होम टाउन कंसीडर करें, क्योंकि suppose if you are from Udaipur और आपको उदयपुर में पोस्टिंग मिल सकती है जीएसटी में राजस्थान लेने के पर, तो अगर आपको तीन साल मिलती है यहाँ पर, उसके बाद भी आप इसी के आसपास के एरिया में रहोगे तो it's better to choose Rajasthan. But if your point is कि आपको ट्रांसफ़र नहीं चाहिए उतना, तब आप दिल्ली चूज़ कर सकते हैं। दूसरा, अगर आपको ये है कि राजस्थान चूज़ करते हो आप, तो क्या उन, आपकी वो रहेगी प्रोफाइल जॉब की। देखिए जॉब प्रोफाइल दोनों में ही सेम रहेगी, ऑलमोस्ट सेम रहेगा। टैक्स पेयर्स का फ़र्क आ जाता है कि अगर आप दिल्ली जोन में हो या राजस्थान जोन में हो, तो अगर आपके पास एक जुडिक्शन है तो वहाँ पर छोटे एरिया में ज़्यादा टैक्स पेयर है, यहाँ पर बड़े एरिया में वही उतने टैक्स पेयर मिलेंगे या उससे कम। तो फ़र्क टैक्स पेयर का आएगा, जॉब प्रोफाइल ऑलमोस्ट सेम रहेगी, आपकी जो वर्किंग है, वर्क आवर्स है, वो यहाँ कम लगेंगे, यहाँ ज़्यादा लगेंगे, ज़्यादा टैक्स पेयर में। तो ये डिफरेंस है थोड़ा सा। लखनऊ और भोपाल में अगर आप कंफ्यूज हो तो भोपाल में प्रमोशंस फास्ट है कंपेरेटिवली टू लखनऊ। भोपाल में पूरे इंडिया के सबसे फास्टेस्ट प्रमोशन है GST इंस्पेक्टर में।
पर भोपाल जोन बहुत बड़ा है, जिसमें आपका नागपुर भी आ जाता है और रायपुर भी आ जाता है। तो ये पॉइंट भी आपको कंसिडर करने वाले हैं कि अगर आप इन जोन में चले गए तो आपको काफ़ी टाइम लग जाता है वापस भोपाल जोन के अंदर आने में। वहीं आप लखनऊ जोन में आपके थोड़े बेटर एरियाज है, नोएडा गाजियाबाद वाला, जैसे मेरठ एरिया जो कि दिल्ली जैसा ही कंसनट्रेटेड है एक जगह पे। और आप अगर लखनऊ में ईस्टर्न साइड से हो तो फिर आप कंसिडर कर सकते हो, कभी आपका दिल्ली जैसी फील लेने का मन करे तो आप नोएडा गाजियाबाद या मेरठ जोन में आ सकते हो, ठीक है। तो ये जोन है जो आपको कुछ डिसीजन आपके लेने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे अब कोलकाता है या रांची है, कोलकाता रांची वालों को कन्फ्यूजन है, तो रांची में देखिए काफ़ी कम सीट है, तो उसके बाद आप दूसरा ऑप्शन कोलकाता रख सकते हो। कोलकाता के मेजर कमिश्नरेट्स कोलकाता में है, तो ये चीज़ आपको हेल्प करेगी कि आप विद इन कोलकाता सिटी रह सकते हो। और रांची अब से आपका जो है कितनी डिस्टेंस में पड़ता है कोलकाता, तो उस हिसाब से, और कोलकाता बीइंग ए मेट्रो सिटी, और सेम इसका भी है कि वहाँ पर आपका कस्टम्स का पोर्ट भी है, तो वहाँ से जितनी भी इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होती है और GST का एंगल जिनमें बनता है तो काम वहाँ भी रहता ही है। तो ये सारी चीज़ है कि आप कंसिडर करें। बाकी Vadodara is one of the best zone अगर आप वैसे कंसिडर कर रहे हो, दिल्ली वडोदरा, क्योंकि इनमें कस्टम्स जो है वो इन्हीं के अंदर दिया हुआ है। जैसे वडोदरा में कांडला मुंद्रा कस्टम्स है जिसमें GST INSPECTOR ही जाते हैं। जैसे मुंबई में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट है, काफ़ी बड़ा पोर्ट ट्रस्ट है जहाँ से इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बल्क में होता है। वैसे वडोदरा में मुंद्रा पोर्ट है, तो इसलिए वडोदरा में, यहाँ मुंबई में तो आपके प्रिवेंटिव ऑफिसर एग्जामिनर जाते हैं, बट वडोदरा में आपके GST INSPECTOR ही जाते हैं। सेम गोज विद दिल्ली, जैसे आईजीआई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है तो यहाँ पर GST INSPECTOR ही जाते हैं। चार पाँच साल या छः साल आप रहोगे GST और चार पाँच साल रहोगे आप कस्टम्स, तो ये आपकी रोटेशन चलती है। तो इसलिए ये अच्छे जोन हो जाते हैं दिल्ली वडोदरा, ठीक है। मुंबई में आपकी इस बार बहुत ज़्यादा वैकेंसी है, तो उसके बाद try to opt Mumbai and then Bangalore, या बेंगलोर मुंबई में अगर आप पीसफुल चाहते हैं लेस ट्रेवल तो बेंगलोर पहले, मुंबई बाद में। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं शेयर करने चाहता था। फिर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की बात करें तो एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट में आपकी देखिए वैकेंसी जो रिपोर्ट हुई थी 2022 वाले में वो 200 कुछ थी, और हमने आपके साथ दो पीडीएफ शेयर करी थी, ये 708 थी जो टोटल थी, ठीक है, जितनी भी वैकेंसी सीसीओ को रिपोर्ट करी गई है 2016 से 22। अब आपको करना क्या है, जो भी एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट की वैकेंसी जानना चाहता है, इस पीडीएफ और उस पीडीएफ में से आप अपनी स्टेट की या जहां का भी देखना चाहते हो वैकेंसी माइनस कर लो, ठीक है। वैकेंसी माइनस करने से ना आपको एक रफ आइडिया लग जाएगा, ठीक है, कि वैकेंसी माइनस करने से आपको एक रफ आइडिया लग जाएगा कि उस स्टेट में कितनी रहेगी। क्योंकि आप देखोगे 500 के लगभग वैकेंसी जैसे आपकी सीजीएल 23 में है तो 700 पहले हुई थी, 200 2022 में दे दी, तो इनका जो डिफरेंस है वही आपको देखने को मिलेगा ऑलमोस्ट, ठीक है। थोड़ा बहुत फर्क आ सकता है किसी जोन में, जैसे प्रमोशंस हुए उनकी वजह से, उस जोन में मैं कह नहीं सकता, जहाँ जहाँ प्रमोशन हुए वहाँ थोड़ा बहुत इम्पैक्ट जरूर देखने को मिलेगा, बट फिर भी उतना ज़्यादा नहीं रहेगा ऑलमोस्ट। इस पर आप थोड़ा सा रिलाई करके चल सकते हैं, ठीक है। Keep supporting if you If you like the video और आपको अगर इससे रियली थोड़ी भी हेल्प होती है। इस बार इसको डिटेल में ना करने का रीज़न एक ये भी है कि आ, वही जैसा मैंने बताया कि टाइम की कमी होना प्लस लॉट ऑफ थिंग्स वो जो रिसर्च मांगती है, और उसके बाद आपको पता ही है, ठीक है, चीज़ें, ठीक है। अब सैलरी की अगर बात करूँ तो सैलरी भी एक मेजर एस्पेक्ट होता है जब आप पोस्ट प्रेफरेंस भरते हो, तो इसको भी आपको देख कर चलना है, क्योंकि बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनकी सैलरी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन मेकिंग फैक्टर होता है, सिर्फ होम टाउन ही नहीं होता। तो सैलरी भी आप देख लें कि कितना डिफरेंस आपका एक सैलरी में आता है जो आपकी 2400 ग्रेड पे और 4600 ग्रेड पे की रहेगी। ये जो सैलरी का ब्रैकेट है ये आपका जेड सिटी और ये एक्स सिटी है, मतलब जेड में आपकी मिनिमम इतनी रहेगी और एक्स में इतनी रहेगी। ये मैं सैलरी जो बात कर रहा हूँ आपकी, ये ग्रॉस सैलरी की बात कर रहा हूँ, ना कि इन हैंड। इसमें से फिर आपकी डिडक्शंस अलग है जो होती है, ठीक है। देखिए अब जो हमारे डेटा था उसकी मैं बात कर लेता हूँ। उसमें पहले नंबर पे जो पोस्ट भरी जाने की बात हो रही है सबसे ज़्यादा, वो आप देखोगे एक्साइज इंस्पेक्टर और A S O M E A, ये दोनों पोस्ट टक्कर में चल रही है नॉर्थ जोन की वजह से, दिल्ली जोन की वजह से। उसके बाद इनकम टैक्स इंस्पेक्टर से पहले A S O C S S, ये चार बजे बड़े डिपार्टमेंट की है जो चल रही है। इन चारों को मैं डिस्कस कर चुका हूँ। तो ये चार मेजर डिसीजन रहेंगे आपके पोस्ट लेने में, ठीक है। इसके बाद जो सेकंड नंबर पर भरे जाने की बात है उसमें सबसे ज़्यादा A S O C S S ही है जो चॉइस में है, और फिर आपका वही एक्साइज इंस्पेक्टर और income tax inspector, A S O railway या I B F H Q. ये डाटा जो मैं शेयर करूँगा इससे फ़ायदा क्या होगा, देखिए इसमें जो जहाँ से है उसकी स्टेट दी गई है, प्लस डिजायर्ड स्टेट कौन सी है, स्कोर हमने कलेक्ट किया था और कंप्यूटर का। जैसे अब पोस्ट हमने देखा इसमें एक्साइज इंस्पेक्टर ये सारे बच्चे इतने नंबर वाले चाहते हैं, इससे ऊपर वाले भी है। मैंने यहाँ पर एक्साइज इंस्पेक्टर पर फिल्टर लगाया, मैं चाहता तो इसकी एनालिसिस आपको ऐसे भी कर देता कि कोडिंग से कि इसको अरेंज कर देता कि भाई पहले ये वाली पोस्ट भरी जाएगी फिर ये वाली पोस्ट भरी जाएगी तो कितने नंबर पे खत्म होगी। वो तब पॉसिबल होता अगर हमारे पास लगभग 5000 से ज़्यादा का डाटा या 7000 से ज़्यादा का डाटा होता, मतलब जितनी भी आपकी 4600 ग्रेड पे है उस उससे प्लस का डाटा। बट यहाँ पर हमारे पास सिर्फ 2300 का डाटा है, तो उतने पर उसे मेहनत करने का उतना यूज़ वो नहीं है और ना टाइम है उतना, ठीक है। तो आप खुद से कर सकते हो, मैनुअली भी करना चाहो तो फिल्टर से। तो एक्साइज इंस्पेक्टर मैं ये शीट प्रोवाइड कर दूंगा आपको Telegram S S C core 123 पर, ठीक है। तो एक्साइज इंस्पेक्टर जो भर रहे हैं उसके बाद जिनकी सेकंड चॉइस एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट है वो ये सारे बच्चे हैं। इसमें ज़्यादातर बच्चे आप देखोगे बंगाल साइड के, वेस्ट बंगाल, क्योंकि वो ये चाहते हैं उनको होम पोस्टिंग मिल जाए। अगर ये नहीं मिल रहा है तो फिर ये सही, ठीक है। ऐसा अगर इसमें फिल्टर एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट का लगाओगे तो वो भी दिख जाएंगे। A S O M E A पे लगाने पर ये पता चलता है कि 330 पर इतने भी डाटा में जितना है 330 प्लस पर ही खत्म होगा। तो एक्चुअल में देखने को ये मिल सकता है कि ये 350, 335 से 338 यहाँ की रेंज में जा सकती है A S O M E A।
ऐसे ही अगर एक्साइज इंस्पेक्टर नॉर्थ की बात करें तो दिल्ली जोन या इनके जो बाकी जोन है लखनऊ वगैरह, वो भी इसी रेंज में रहेगी 330 से 35 के अराउंड या इससे ऊपर ही, ठीक है। इसी के बीच में जितना वैकेंसीज नॉर्थ में रहेंगी वो पहले फिल हो जाएगी कंपेरेटिव टू साउथ। तो ये सारी चीज़ें थी। अब मैं कोशिश करूँगा ये आपको प्रोवाइड कर दूँ शीट, ठीक है। और कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करना, I will definitely try to reply, जैसा मैं कुछ के करता भी हूँ जो मुझे लगता है कि जेन्युइन है और जिनको नीड है, ठीक है। Telegram SSC CORE पर जितना भी हमने शेयर किया डाटा वो डाल देंगे। Thank you so much once again for watching this.